बोल्ये प्रग्या पुराण कीजे, शदे गुरु भगवान कीजे आओ पावन प्रग्या पुराण मा जाईए तर पहला सवने सद बुद्धी मले सवनु पुल्यान थाए सव जोल भविशे नमार्ग्या अगळोदे ते विद्धिव्यभावना की तेक गायत्रि महामंत्र गुरु शत्तान्यावान आओ भूर भुवाह श्वाह तक्सवीतुर्वारेन्यम भरगोदेवस्यदीमाहि धियोयोनाः प्रचूदया ओम खंड मंडलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येनं तश्मै श्री गुरु एनमा ध्यानं मुलं गुरुर मूर्ति उजामुलं गुरुरु पदं मांत्र मुलं गुरु वात्यं मौक्ष मुलं गुरु कृपा मात्रिवत लाले त्रिच तित्रिवत मार्ग दर्शिका नमोस्तु गुरु शत्ताये स्रद्धा प्रज्या आयुताचया ओम् त्रिगुरु सत्ताये नमह आवायामी थाप्यामी पुज्यामी ध्यायामी चतो नमस्कारं करोमी कंदाक्सतं पुष्पानी दूपम देपम नैवेध्यम शामरपयामी आव पावन प्रज्या पुरानने तेक प्रज्याजित हमने आगन नहीं बुहारा कैसे आएंगे भगवान मन का मेलन नहीं दो यातों कैसे आएंगे भगवान कैसे आएंगे भगवान हर कोने कलमश कशाई की लगी हुई है डेरी नहीं ज्यान की किरण नहीं है अर पोतरी अमेरी आगन चौबारा अधियारा कैसे आएंगे भगवान कैसे आएंगे भगवान अमने आंगन नहीं गुवारा, कैसे आएंगे बगवान, कैसे आएंगे बगवान आपने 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 दिनी मन नी सफाई नर करियो यह तो बगवान कही रिजी आवी शेए बगवान ने तो जरूर आवू छे तो आवुआ मांते तरपी गया छे पड़ एने योक्य वात्ता वरान तो मढवू जो ही है जदर हमारा पिगलन पाया जब देखा दुखियारा किसी पंत भूले ने हम से पाया नहीं सहारा सुखी है करुणा की धारा सुखी है करुणा की धारा तैसे आएंगे भगवान कैसे आएंगे भगवार, अमने खांगन नहीं बुभारा, कैसे आएंगे भगवार, कैसे आएंगे भगवार, इसला मांते गुरुदेविर कलूछे, त्राही त्राही कर उठी सब्जेता, वो नारी कल्यानी, बारतिय संस्कृति के नयनों का, मत्त खोव अब पानी, सादा जीवन उठी विचारों की, मही मा को तुम जानो, आगर की तुम पात्र बहिनो, अपनी गरी मा पहचानो, अगर की तुम पात्र बहिनो, अपनी गरी मा को इक्साओ, अपनी गरी मा को पहचानो, कंतर के पट खोल देखलो इश्वर पास मिलेगा हर प्राणी में हो परमेश्व का आबास मिलेगा सच मनशे नहीं पुकारा कैसे आएंगे बगवान कैसे आएंगे बगवान हमने आंगन नहीं बुभारा कैसे आएंगे बगवान कैसे आएंगे बगवान निरमल मन हो तोर गुनाय शबरी के घर आए क्याम शूर की पांप कड़कर शाक विदुर गर खाए इस पर हमने नहीं बिचारा इस पर सबने नहीं बिचारा कैसे आएंगे बगवान कैसे आएंगे बगवान मन का मेल नहीं धोया तो मन का मेल नहीं धोया तो गायत्री मात्री ती जे गायत्री मात्री ती जे बवु अध्भुत द्रस्टान्तो द्वारा गुरु देवे अपला सिशु निर्मानने आगणवधार्था कहे छे त्री गर्भन पोताना सरेर मा नव मैना सुधी धारन करीने मात्र तेने पोशाण जन छे आपती परन्तु संस्कार पण आपे छे जो गर्भा अवस्था दरम्यान मातानू चिन्तन सुध होय खोराक्सात्विक होय एनी उपर नकामू कोई मान्सिक तणाव न होय तो तो ते मनन चिन्तन खड़ती हो तो संतान पण एवुँजी स्रेष्ठ बन से जन्म पछी गर्मा पण एवुँँ संस्कारी वातावरण बनी रहे ते जरूरी छे जीवनना सरुवातना दस वर्ष सारिविक मानसिक तथा भावनात्म क्विकास माते आप खुबज महत्व अनव चारिक सिक्षण आप उजोए ते जयती ते स्रेष्ठ नागरी तरीके तेमन विकास थे सके गई काल्यात्म चिन्तन कर्यों तू आजे आपने जोए श्रेष्ठ ही प्रसेंजित बुद्धनों उपदेश सामबढ़वा माटे एक दिवस पाड़ा वगर आउता आथा नियम इताउता आथा आगली कतार मा बेशता अने वारम वार नमन करता बधा लोको एमने बुद्धना सहार्यक अने समर्शक मानता आथा पड़ कोईने वातनी खबर नोती के मात्र पुत्र नी कामना माटे तेव आम करता आथा प्रसन जितने त्या पुत्री नो जन्म थायो तेव दुखी दुखी थाई गया अने प्रवत्यन मा आववानू पर बंद करी जिदू घणा दिवसो पची जारे दुख ओचू थायू त्यारे एक दिवस तेव उदास मन्ती भगवान बुद्धने मडवा गया तेमनी आखोमा रहेलो ठपकानो भाव बुद्ध समझी गया एमने समझावियू के पुत्र करता पण पुत्री वधारे श्रहे करच जो दरेक नत्या तेमनी इच्छा प्रमाने पुत्र जन्मे तो आँ सुरुष्टी नो अंतजावी जाये एम मानों जुई गाडी ना बेपईडानी जेम भाड़क अने बालिकाओ मोटा थाई अने समाजनू चक्र चलावेच शुरुष्टाए बन्नेन एक सर्खु सनमान आप्योच तमे पन तमारी मान्यताओने बदलो अम करवाथी जे अग्ण्यान जन्य मान्यता माथी तमने छुटकारों मन्से एकलू सरस्बुद्धे समझावियू के प्रसन जितने भाण थाई गयू अने अवे तेवो पुत्र करता पण पुत्रीने वदारेस ने अने प्रेमा प्वाला गयाई से संतना सानिध्यती सद साहित्यना सानिध्यती आ बदा विचारों नूपरिवर्तन थै जाये छे अने आ विचार् क्रांती माटेज सद गुरु देवे अगोर्त पुस्या करी आ साहित्यमा आपना बदाज प्रोब्लेमोंू सोल्यूषन छे अध्भूत वातो बतावी छे महापंडित भासकराचारे गणित अने ग्रहविग्णान ना महान ग्ण्याता आता तेमने लिलावती नामे एकज पुत्री यती अने ते एकनी एकज यती पिता एकने पुत्र नी जे मूचेरी और पोताना संचित ग्र्याननी परमपराने आगणवदारवानों निष्चे करें तेमने पुत्री ने अमेशा पोतानी साथे राखी और पोताना जेविज विध्वान बनावी लिलावती ने कोई कुमारी कहेचे तो कोईक विध्वा कहेचे पण एजे होए ते परंतु ते पितानों जम्णों आथ बनीने रईयती लिलावतिना नामनु पूरातन गणित विग्णान अत्यारे पण उपलब्दच केट-केटला द्रस्टान तो आप्याचे अने एटला माटेच किदूच प्रज्यापूरान सुनिये दुख नाशिनीक था है दुख द्वांद दूर होते मित तीश भीव्य था है प्रज्यापूरान सुनिये दुख नाशिनीक था है दुख द्वांद दूर होते मित तीश भीव्य था है प्रज्यापुरान सुनिये, प्रज्यापुरान सुनिये घर ओर ठारहा है दुरपूद्धि का अंधेरा शंकिर्ण अहमताने फर्मा आदमी को घेरा साधन बहुत बड़े है परमन हुआ विकल है मन को जू शांति दे दे, पावन यही कथा है हज्यापुरान अठी दीव्य को घथा है अठी दीव्य को घथा है तमारावने मारा तमाम संसायोंने मठाड़ नारी कथा आ प्रग्या पुरान आपना पारिवारिक तमाम प्रोब्लेमोंनू सोल्यूसन करे पुरार आस्ट्रनू युगनू निर्माण करवामा समर्थ छे चितोर गड चारे बाजू थी गेराई गेयूं अतू मोगोलों निशेना दस गणी वधारे हती छतापन चितोर ना राजपूतो आरान ताहिमत नोता आर्या एके बाळक बलिदान माट तयार सही गेयों छे एमा उगती उमर नो युवग पन फतो पन हतू एना कुटुम मा मा, पत्नी, बेहन बद्धू जतू अने चारे मा, दिक्रो, पत्नी अने बहन, चारे मर्दों नो पोशाच पहरों अने आख मा तलवार लई, सत्रों ना दड़ पर तुटी पढ़याँ छे अने ये समुद्र मा समाई गयाँ देशबक्ती ना जूसाने जोई, मात्र रजपुटो ने सेना ज नहीं, परंतु सत्रों ने सेना प्रदंग रही गयाँ अते आवी जवातेक बतावी से, जेसल मेर ना राजा युद्ध, जेसल मेर ना राजा युद्धना मौर्चे सैन्यने लईने लडवा गयाँ आता किला ने उरक्षन करवानी जवाबदारी पोता नी पुत्री रत्नावली ने सोपी गयाँ ते पूरुष ना वेशमा किला ना बुर्जोपर रही ने बरा बर रखेवाडी करती युद्ध एक दिव सत्रु शेनाना केतला साईनी को किला नी दिवाल उपर चड़वा लागया ये जोईने येने उपर सी एवोतो पथर मारो शरू करयो औने उकरतु तेल रेडायू किला मा घुश्वा माँटे सत्रु बीजी अनेक चाल खेली परंतु आ रत्नावली नी सुझ अने एक लिज की दूज के देवियां देश की जाग जाए अगर युग स्वयम ही बजलता चला जाएगा शक्तियां जाग जागरंगित गाए अगर युग स्वयम ही मचलता चला जाएगा मूर्ति पुरुशार्थ मेहे सदाचार की पूर्ति श्रम से सहज साध्य अधिकार की पत्निया साधगी साधपाए अगर पति श्वयम ही बदलता चला जाएगा पति स्वयम ही बदलता चला जायेगा देव दूत समान लोकु गणावेचे अरत्नावली बारकोना सर्वांग सम्पुर्ण विकास माटे सर्वाग थीज द्यान आप मुझुई समय विती गयापची माथु कुटू उपडेच तथा खुब पस्ताव उपडेच एक स्त्री सिकागोना प्रसिद्व सिख्षन सास्त्री फ्रांसिसस वेलंड पारकर ने उपुछवा गई कि उमारा चोकरा ने सिख्षन आपको निसरुवत क्या थी कगो त्यारे पारकर ये पुछव आपना बाड़त नो जन्म क्या रहे थासे पेली स्त्री एकाईू ते तो पांच वर्स नो थी गेऊच आसांबली पारकर एकाईू बेन क्समा कर जो अवे पुछवाती सूफाई दो शिक्षन आपको आनो सर्वत्तम समय तो पांच वर्स सुधी नो जो होईच अनि ते आपे बिल्कुल नकामो गुमाविदी दो जो आपे एना जनम पेला एना सिख्षन नी व्यवस्था करी होई एना संस्कार मी व्यवस्था करी होई तो अत्यार सुधी माँ तो एक सुजोग जो लागरूक नी गो आवरूती तरीके तेनों विकास थी खेग होई सुजाताना गर्भमा बाड़क हतु पिता कोहड़ने येने असुध व्यदपाच करता सांपड़ा तेथी ते गर्भमा रहे रहे येमनी भूल सुधारे पिताने गवरूपन थयू और येमा गर्भमा रहेल संतांध्यार येमनी भूल सुधारे छे त्यारे पिताने येमा मान पन लागियो अने तेतरी ए बाड़क ने मने स्त्राप आपयो कि जा तारा आठा आठे आठा अंग वांका चुका आशे और आठी ते बाड़क आठे अंग वाड़ो जनिम्यों आठी ते अस्टावक्र वहवा कुरूप बाड़क जनिम्यों छे पन येमना मां असाधारण विद्वता हाती बचपण मांज येमने राजा जनत्ना दरबार मां जई अने पंडितों ने सास्त्रार्थ मां रावया आता अने इतला माते की दूछे कि धर्म का वास्तवीक रूप हो सामने धर्म गिरते हुऊ को लगे थामने भक्तियां भावना को सजाले अगर ग्यान का दीप जलता चला जाएगा यह धरा स्वर्ग सी फिर समरने लगे स्वर्ग कारूप सच्चा उभरने लगे देवियां दिव्य चिंतन जगाएं अगर हर मनुझ देव बनता चला जाएगा केट-केटला सुन्दर द्रस्तान तो गुरु देवे आप्याची शिता जिये वालमी की नहीं वालमी की जिना आश्रम मा लवकुस्त ने उचरे आता कोई सुविदाना अती पन छूपराव मोता थया पतानी निर्दोष माताने रामचंद्र जी ये वनमा मोकली दिदी ए जानी एमने क्रोध आव्यो पने एक दिवस लक्ष्मन जी विबीस्तन सत्रूगन भरत ने बदाने पराजित करे अश्वमे द्यग्यनों घोडो लई अने वालमी की ना आश्रम आस्थाईने जारे निकड़ा त्यारे लवकुसे घोडा साथे बदाने पकड़ी मा पकड़ीने बांधी नाख्या अने बदाने मुर्चित अवस्तामा करी दिदा भ बिजु गुरुत स्टेत ना आपी सके छे मात्र बाहय जने परतो सुक्ष्म संस्कारों नो पन आपणा चिंतन पर खूब प्रभाव पड़े छे आथी सरुवा मा बारकोना आहार विहार उपर पन अत्यांत धान ध्यान आपूजुए एक सदग्रहस्त राज्यना अधिकारियोना कोपनो भोग बन्यो अने ना पर कोई आरुप मूपीने एमने जेलमा पूरी दिदो एने रातरे एक सोपना आवी के एने पोतानी मातानु खुन करी नाख्यू हतू अने ना लोई थी नायो हतू सवारे उटतांच आ विचित्र सोपनना कारणेते द्रूजी उच्छोच। माता प्रत्य अनन्य भक्ति भाव राखनार अने एनी सेवानु शतत ध्यान राखनार ने आवों खराब सोपन के मावी। जे मडे तेने एनो आ उकेल पुछतो एक दिवस एक संत जंगल मा गया, एक संत जेहल मा गया, के दियो ए पोत्पोतानी जिग्न्यासाओ प्रगेट करी एवक्ते मातानी हत्यानु स्वपन देखनार के दिये पन पोतानी द्विधाव यक्त करी छे। सादो ए जणावी। के मने लागेशे के भोजन बनावनार या पिरस्नार आवाज कुरुत्यनो कोई अप्राधी होवो जोईे। एना कुशंसकार हन नी साथे आरा मनने पन ए माते हमेशा उसकेरता हाशे। अने तपास करी तो साची वातनी खबर पड़ी। ए साची वात जी निकड़ी। जैलनो रशोयो एक हत्यार हो हतो। एना बदले जारे बिजा के दियो भोजन बनावा लागया त्यारे इने वा सपनावता बंद थी गया। अने पला माते की दू अनेव मनन। आन उपर आरीते संस्कारों नो जबर जस्त प्रभाव पड़े। केट-केटला द्रस्तान तो आप तो उंगणी वकद गरवादान संस्कार मां। दिव्य द्रस्तान तापूँच। एक बेन ने एक बारक बवकरोध्वार होतो। सेतानी व्रतिनों होतो। बेन तो खुब भक्ति भाववाडा हता। कथा किर्थन माजता आनंद ना गरवा करता। सुंदर काने ना पाहठ करता। पन दिक्रोग एवो त्राश आपतो होतो। एक दिवस ए डोक्तर पासे गया मनोचिकित पासे। क्या मारा दिक्रान जुओ ने। आकेम आओ सेतान जीरोगोश। मूँट खुब भक्ति करो। आनो करोथ समतोक्यम नथी। आकेम आओ पात्योश। डोक्तर मनोचिकित सकता। बेन ना डित पासे। दिक्रानी ना डित पासे। अने माने ना डित पासता पूचुँ। के बेन आओ बारत पेटमाँ हातो। एक दरम्यान तमारी दिन चर्याशू आशू होती। काई tv picture cinema जोता था त्यार इब ने कि दू हाँ बाड़क पेट मा आतो ए दर्मियन में एसी वखत 16 फिल्म जोयो ची त्यार डौक्तर सद सास्त्र न जानकार था एने कि दू के बाड़क पेट मा होए ए दर्मियन जो टीवी ने फिल्म जोये और एसी वखत 16 फिल्म जोया होए इना बाड़को विलन्य दिपाके, इना बाड़को रामकरिष्ट न पाकी सके। माटे बाड़क पेट माहोए, ए दर्म्यान स्रेश्ट चिंतन, सारा साहिर्चन वांचल पचुक करूँ जुए, गरभादान संसकार कराूँ जुए अने खुबज ए ए गरभादान वाली स्तरी प्रती खुबज दयाप हो राखो जुए, मानवत आवालू वर्तन करूँ जुए, इसनेह पूर्ण, समेदना पूर्ण वर्तन हो जुए अने तोज बारको कोमड मनवारा उपर, को तोज बारको कोमड मनवारा बने छे, स्त्रेस्ट मनवारा बने छे कोमडवन मन वाड़ा बाड़को पर आनी खुबद असर पड़े जेवु चिन्तन माता करे इना परिवार नान्य लोको करे के जेवु खाय एवु चिन्तन मन उपर पड़े छे जरूर पड़िये माता पिताये बाड़को ने विया भारिक सिक्षन आपू पड़े छे कि जेथी ते ओ साचा मार्गे चाली सेके, एक सजनना दिक्रा नास्तिक बनता जता आता, अवार नवार ते ओ कहेता कि इस्वर जो कदाच होए, तो ओए ते पक्स बातीज, कोईकने सुखापेशे, तो कोईकने दुखापेश, आओ न्याए राखनार इस्वर पर स्रजाय कई बाप ने आवातनी खबर पड़ी, येने पोता ना पूत्रों ने बोलावे, येने येमने कसोई कयो नहीं, परन्तो जुदी-जुदी जातना छोड़ रोपवा माटे, येमने पोता नी साथे खेतर मा लई गया, वावे लू समयानू सार परिपकव बन्यू, सेरडी, मिठी लिम्डो कड़ो, गुलाप पर फूल, बावड पर काटा, आम बधामा भिन्नता आती, बापे एना दिकराओ ने बोलावे निकायू, मारा दिकराओ, आपने एकज दिवसे, एकज भूमी मा, एकज पाणी द्वारा आ भूमी मा छोड़ो आरोपवा आता, छता पन एमनामा बिन्नता साथीच, छोक्राओ एक साथे जवाब आपयो, एमा नथी जमिननों दोस, के नथी वावनार नों दोस, बिजनी बिन्ताना कारणे, छोड़ो आवना रूप रस, गंधमा तफावत पड़ेच, त्यारे पिताये पनासीने किदू, भगवान अन्याई नथी, के भगवान पक्स्ताती पन नथी, मनुष्य पोताना कर्मना बिज वावेचे, अनि ए प्रमाने एनों बदलो एने मडेच, बिन्न परिष्थित्योंनों कारण भगवान नहीं, पन व्यक्तिनों पोतानों पुरुशार्थ तथा स्तरज होईच, छोक्राओना मननों समाधान थ भगवान प्रत्य एमनी आस्था स्थिर्थेगे प्रज्या पुरान शुनिये, यह दुख नाशिनी कथा है, दुख द्वंद दूर होते, मिटती सभी व्यता है बदाओ, बदीज व्यताओने मिटाओना आरी आदिव्य कथाच, अने एतला माते अद्भुद ध्रस्तांत द्वारा, गुरुदेव आपनानमा आवातोने रजयांगम बदावानों प्रहत्ने करिरायाच, मोटाओनों व्यवार, जो आधर्स होई, तो एवीज सारी परंप पर आप परिवार मा पण चालेच, एन उस्त्रेष्ट उदाहरन बगवान राम तथा एमना भायोना सबंदोनुच, बरते राम ना वनवास्दरम्यान एमनी जेम साधुना वस्त्रधारन करी, हने चवद चवद वर्षुदी पसार कर्याच, एनु रहस्य मैं बतावता, सु आने खुब बढवान पन अता, छताँ पन तेवो एवो प्रहत्न करता हाता, के भायोन जितारवा माटे पोते हारे, और पोते सतत हारता, आम करवा थी नाना वन उत्ता, तथा साहस्वद ता हाता, आने एमनी स्रहे मनतु आतो, भायो एमनी आउदार ताने समझी गया, और एक साथ्या भात्रु भक्त बनी गया, मोटा थता, एज बिजांकूर, लक्ष्मन, भरत तथा सत्रुक्न बदा भायो माटे आदर्स बनवामा निमित बन्या, और लक्ष्मन जिये स्वेचा पूर्वग वनवास लईने भगवान राम ने साथाप्यों चे, मा सिताने बदल, समझावानों, बदलवानों जो प्रहत्त करवामा आवे, एक आँख थी प्यार और बिजी आँख थी सुधार वाडी उप्ती ये अर्थपूर्णा चे, अति सेलाड मा मन भावे तेम करवा देवा थी बाड़क बगडे चे, येमने मारवा के डरावा ना जोई, पर अयोग्या आचरण थी थत्तू नुक्षान अवस्य बतावो जोई, और एमने एम करता रोकवा पन जोई, शाड़ा की ये सिख्षण उप्रांत, बाड़कोने लोकाचार सिखवानी योग्यरित, और एमने शारगर्वित कथावा आर्तावो संबडावीच, ग्न्यान एमने नजीकना विष्थारों मा फरवामाटे पनलई जवा जोई, और रस्तामा आउति वस्तू अद्वारा एमने जिख्णान व्रत्ली पन करवी जोई, एमने जिग्न्यासा खरवानी तदा प्रस्ण पूछवानी पन तेव पार वी जोई, एमने ए प्रवूरुतीने प् येडवी आपवा जुए, सारी मित्रता येमनी बने, येवो प्रेत्न करवो जुए, वडिलो नितेमज, वडिलो निजेम, साथियो पासे थी पन बाढको गुरू सिखेज, माटे आबाबते पन सावधान रेवु जुए, बाढको ना विकास माटे त्रण महत्वनी बापतो आयां दव मिया रूशी बतावी रयाच, पेलू लाड प्यार, तथा सुधारनानी समन इतनी ती अपनावीने, येमने स्नेहती वंचीत पन नराखवा, तथा जरूर पडे, तो येमनी साथे सकताई करी, अने खराब बाबतो थी, येमने बच्चाववा, बिजु बताविय जीवन साचरेना माध्यम द्वारा सतता आपता रहेवु जुए, येमनी येग्यास्त बुद्धीने प्रखर प्रण बनावी जुए, तधा स्वाध्याय प्रत्रेनी प्रत्यनी रुचिने जगार वी जुए, तरी जु बतावियु छे, आखो दिवस पोतानु बाड़क को प्रत्यना पूजुए, येना माटे स्ट्रेश्ट बाड़को तेना मित्र बने, ये माटे प्रोच्चाहन पना पूजुए, उप्रोक्त बाबतो, उप्रोक्त त्रने बाबतो, बाड़को ना किशोरा वस्था सुधीनी विकास्त प्रक्रियामा महत्त्वनी भुमिकानी बा गुरु देवत मारी जाय जाय हो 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 गुरु देवत मारी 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 जाय हो झाल झाल